गुड मॉर्निंग फ्रेंज्स गुड आफ्टर में हो चुकी है और जैसे कि आपको पता है मेरे नाम स्मिदात्रिपाथी है और ये और मैं एक डिफेंस आफसर की वाइफ हूँ ये भी आपको पता होगा और ये देखिये मेरे पास कौन लेटा है जल्दी पोलो हैलो आके ये लेटी है लारात्रिपाथी ये देखिए ये लारात्रिपाथी इनना टक दिखाएंगे अपना एटिट्थूड और जैसे कि मैं हर बार बताती हूँ कि मैं एक फिल्मेकर भी हूँ और क्या हूँ लारा देखो अब इनको इस समय मेरे साथ खेलना है जहां मैं बलॉक बनाने बैठी इनको कुछ ना कुछ बनमाशी करनी होती है। और मैं एक animal lover भी हूँ हाँ जी यह animal lover ज़रुर याद रखे गा बाकियी कुछ और याद रखे न रखे। मैंने अपने के बाल है तक दो कटा ज़ी हैं मेरा ना बिखा श्रीशच Sir मेरे हस्टाइड में किया है क्योंकि मुझे बाल बहुत ज़ी हुएं 我的 Also, अगर बिखिभा घुια दो सबस्टाइब ये ज़ी हैं तो मुझे लंबे बालों में कंगी करने में बहुत उल्जन हो रही थी तो मैं उससे काफी लीफ फील कर रही हूँ तो यह में लिए सबसे बड़ी बात है तो मैंने कहां बाल कट गया है मेरे आज और आपको पता ही है कि सामली सलोनी को नया घर मिल गया तो यह बड़ी खुश कबरी है जो मैंने आप लोगों से कल शेयर की थी और सबसे अच्छी बात है बहुत खुश है बहुत अच्छे से है मैंने से सबसे बड़ी सीखी कि पैसे से ही सब कुछ नहीं होता दिल से होता है एक सिंपल सा परवार जिसने सामनी सलोनी को रखा हुआ है और बड़े प्यार से रखा हुआ है अगर हम उन सब मिलके उनकी कुछ मदद कर पाएं तो बहुत अच्छा होगा और ऐसे लोगों के लिए बहुत बड़ा एक्जाम्पल्स होगा ऐसी सोसाइटीज के लिए बहुत बड़ा एक्जाम्पल्स होगा जो बहुत पैसा होकर के सब कुछ होकर के भी एक डो पपीज को रखने को त्यार नहीं है मैंने कल एक छोटा सा सजेशन दिया था फेस्बुक पे डाला था अपने मैंने कि अगर हम लोग दो दो पपीज भी सोसाइटी में रख लें स्पेशली पप्स जो रोट पे मरते हैं वो ये इशूस खतम हो जाएंगे और अगर एक केर टेकर लट लिए जाएंगे अगर 25 आप सोचो 25 लोग भी हैं एक सोसाइटी में और हर आदमी अगर 500 पर भी कंट्रीब्यूट करें तो उस केर टेकर को पैसे मिल जाएंगे कुविड में किसी को काम मिल जाएंगा अच्छे बने दो पप्स जो बिना मा के कई बार पड़े रहते हैं रोडों पे उनको कोई देखने वाला नहीं होता विचारे गाणियों के नीचे जाके कुचल जाते हैं या बिना खंभूक प्यास के मर जाते हैं उनको घर मिल जाएगा किसी को काम मिल जाएगा और जिंद लगते हैं सेक्योर्टी के लिए तो इससे बड़िया सेक्योर्टी और लोयल्टी आपको कोई नहीं दे सकता उनको इंजेक्शन लगाते रहे टाइम टेम पे आपके बच्चे लोग भी है वो आकर के खेलेंगे उनके साथ तो मुझे इसमें नहीं समझ में आता कि क्या बु paris हो गया तो सबाते अबने मंन से सोच लो इसलिए स्थाट को ही रिजेक्ट कर दो कर दो क्या थाइस्थार को इशिक्व कर दो इसमें अनिमल लवर एंनलं लवर की बात कि भाति नहीं हई बात होती है कि हम अगर कुछ छोटे से से सभी को फायदा हो पाए तो उसको आदमी क्यों ना उठाए तो मैंने इन परवार से यह सीखा देखिए मैं आरे कॉलनी में निकले हम लेकर के उसको और हमें एक परवार मिल गया जो हम कितनी सुसाइटीज और एंजियो में तराश रहे थे तो इसके आंसर्स कितने सिंपल है पर अगर हमें आंसर्स निकालने ही नहीं तो वह बाते अलग हैं कि हमको अंसर्स ही नहीं डूडने है जी हमको इसका अंसर्स ही नहीं चाहिए तो वह बाते फिर अलग हो जाती है इसलिए मैं इस टॉपिक को उठाती रहूंगे इसके उपर मैं बार-बार बात करती रहूंगी तब तक जब तक कि हम फाइनली इसके स ब्लॉग में रिपीट करूंगी कि मैं देख रही हूं और हम सब experience कर रहे हैं कहीं ने कहीं अपने घरों में अपने दोस्तों में कहीं ने कहीं deaths हो रही हैं कोविट की और closely इन चीज़ों को वाच कर रहे हैं और हर आदमी किसी ना किसी तरह के anxiety, anxious और mental depression से गुजर रहा हैं और यह सच मुझ में एक worldwide problem हो गई है ऐसा नहीं है कि हमें तो थोड़े से examples अपने घरों में या दोस्तों में दिख रहे होंगी तो worldwide depression and anxious anxiety की बहुत लोगों की secretary medicine चुरू हो गई ऐसे लोगों की जिनकी हमने कभी ने सोचा था कि इनको किसी चीज का भी फियर होगा सच मुझ एक चीज इतनी खतरनाक है तो हम सबको एक तो साफधान रहना है दूसरी चीज अपने depression को मुझे भी depression बहुत एक दो बार बहुत और बहुत तगड़े depression हुए है अगर मेरी जान बच गई तो भगवानी उसके लिए जिम्हेदार है और कोई नहीं तो एड्मिट करिए कि आपको depression है आपको problem हो रही है इस चीज को एड्मिट denial mode में रहना is not the correct answer एड्मिट करिए कि हमको problem है ताकि आपके close relatives आपके अपने लोग आपके friends आपको इस problem से निकालने की सोचे इसमें आपकी मदद करें खुल के मदद मांगे कोई शरम की बात नहीं है खुल के मदद मांगे इस चीजों का हम अगर normal इंसान है अगर हम normal human being है तो हमको इसके बारे में खुल के बात करना पड़ेगा ये कोई शरम की चीज नहीं है और मुझे याद है मुझे जब हुआ था बहुत सारी दवाईया चली उनके side effects अलग होते थे तो बहुत जादा चीजों से बहुत परस्तिती उनसे एक इंसान मैं जो महसूस कर सकती हूं कि उसको कितनी कश्ट और कितनी तकलीफ हो रही होगी और finally मैंने इससे खुदी को निकाला खुदी को निकालने का मतलब था मैंने अपनी लाइफ में खुद को चैलेंज देना शुरू किया चोटे चोटे चैलेंज में डेली हिसाफ से डालने स्टेशन से जाके काफी दूर तक जाकर कि उसी स्टेशन पर टॉप करके उतरके और स्टेशन से वापस घर के लिए लौट लेती ताकि वह मेरा आत्म विश्वास फिर से वापस आए मेरी बॉडी माइंड सुसाइडल हो रहा था तो वह मुझे तरह तरह से मैसेज देता थ मैं जाके छत्की एज पर खड़े होके मैंने अपने माइंड को चैलेंज हो करना शुरू कर दिया कि हाँ अब मुझे तुम को दा के दिखाओ माइंड इतना बदमाश होता है अगर आप इसको राइट फीडिंग नहीं देंगे इसलिए बहुत केरफुल रही है कि आप कासी चीज़ से तो अपना समय बटार रहे हैं Kap Maddo किस तरह की समय बटा रहे हैं वहें यूट्यूप रिया सुचल मीडिया पर किस तरह की चीज़ों को देख रहे थी उसको ध्यान में रखिया मैंने अपने को जब इस तरह से कार्द से चलेंज strength जो हम सब के लिए ज़रूरी है क्योंकि यह कहना कि सिर्फ कह देना कि अरे हमको किसी situation से डर नहीं लगता यह हमको किसी situation से कोई फरक नहीं पड़ता यह सिर्फ कहने वाली बाते हैं बाई साब जिसके घर में deaths हो गई है ना कोविट की वज़े से जिसकी वज़े घर में जो कोविट से गुजरा है उसके लिए definitely बहुत horrifying experience है और उससे बाहर आना बहुत मिश्किल है तो उसके लिए तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हम ऐसे लोग की मदद कैसे कर सकते हैं यह हम सुने हम ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे examples को सुने जो लोग ऐसे चीज़ों से बाहर आए मैं तो बहुत traumas देखे हैं लास्ट एर में brain चार बार मुझे ब्रेन आमरेज हो चुका मेरा हाफ एरिया अभी भी ठीक से काम नहीं करता रूटीम पे मुझे कोई ना कोई इस्यू रहते हैं उसी में मैंने पूरी एक फिल्म बना के खड़ा कर लिया उसी में मैं अपना second project कर रही है उसी पर मैं अपना third project कर रही है तो यह चीज़े होती है कब जब हम life में accept कर लेते हैं acceptance बहुत जरूरी कि life को comfort zone में नहीं होना चाहिए अगर life बहुत comfort zone में होगी तो हमारी growth कैसे होगी अब भगवान ने अल्रडी हमारी life को बहुत comfort zone में डाल रखा है उसके लिए एक thankful feeling भी होना चाहिए और divergence रखिए मैंने कोशिश की इस में diversion रहने की मैं dog से diverted रहती हैं देखती हैं उनकी मदद कैसे कर पाऊं मैं अपने प्रावंस पौदों के बीच में थोड़ा social work नहीं लोगों से बातचीत करना अपने कामों में और क्या नावल्टी ला सकती हैं रैटिंग की एक natural happiness release होती है जिससे आपके stress अलड़ी दूर रहते हैं तो यह तो मैंने कुछ solution दिए आई होप आपको थोड़ा बोर किया हूँ तो मुझे माफ करिएगा पर मैं अपनी तरव से मेरी यह रहती है कि अगर मैं किसी के लिए कुछ कर पाऊं तो मुझे बहुत खुशी होगी मैं आज अपने description box में अपना email id डालूंगी अगर किसी को कुछ भी problem है कोई कई लोग ऐसे depression में होंगे जो अपनी stories को नहीं बता पा रहे होंगे नहीं बात कर पा रहे होंगे आप mail करके मुझसे बात कर सकते हैं मैं जो भी मदद कर पाऊंगी मैं जरूर करूंगी तो क्योंकि अगर हम एक साथ चुटके एक साथ हो के साथ में हिम्मत बान के चलेंगे ऐसे लोगों की मदद करेंगे जो इन चीजों से जूज रहे हैं तो I am sure हम पूरा भारत इन problem से जल्द इस वाले बहुत कुछ देखते हैं बहुत कुछ देखते हैं लाइक में ऐसे वाइप से लिडी हम बहुत कुछ सिंगल हैं बहुत चीज़ें रंकिल करते हैं तो हमारी स्ट्रंथ थोड़ी से common आदमी से जदा होती है जिसमें बुरा मानने वाली बात नहीं है एप्रिशेट करने वाली बात है और इंडियन मॉमेंन को तो भाईया आप साहनते नहीं दस्तानी औरतों में बहुत ताकत होती है बहुत दम होता है तो अगर आपको कोई भी प्राब्रम इशु है आप मुझसे जरुर बात करें और मेरा ब्लॉग पूरा देखने के लिए बहुत बहुत आप यहम जहें